तो गाईजर अभी हो चुकिए सुबह और हम सुबह सुबह देखने वाले न्यूज देखते हैं क्या चल रहा है लॉस सेंटोस में ब्रेकिंग न्यूज लॉस सेंटोस के प्रेजिडेंट ने रखा एक नया नया गेम इस गेम में अगर तुम जीत तो तुम जीत सकते हो घो पूरा का फुरा लॉस सेंटोस तुम आ रहा हो सकता है बस तुम्हें प्रेजिडेंट की लॉस सेंटोस को एक गेम में हराना होगा जिसको ही पाइडिसेट कर रहा है चल्दी चल्दी आये टाइम बहुत कम बचाए ब्रेकिंग न्यूस अरे काईजर ये क्या चल्द रहा है न्यूस में भी आ रहा है कि प्रेजिडेंट सर एक नया गेम के लाइर है उस गेम में जो भी जीते का लॉस सेंटोस उसका हो जाएगा और काईजर जो प्लेयर है वो उसकी बीवी है वो कितनी जादा बूरी लग रही थी और काईजर ये वाला गेम है मैं खेलू और अगर जीत जाओं तो मैं पूरो के पूरे लॉस सेंटोस जीत सकता हूं ये तो बहुत ही काईजर में तो अभी के अभी जाने वालों उस गेम को खेलने के लिए क्योंकि मुझे तो बहुत ही जादा एजी लग रहा है क्योंकि या जो मेरी मुझे वो गेम खेलना है तो काई सर अभी हम उस प्रेजिडेंट के वहाँ पर पहुंख चुके जहां पर ये खतरनाक सा चैलेंज चल रहा है और आप देख सुदियावे कितने सारे लोग है और ये सारी प्रेजिडेंट की गाडिया भी यहां पर खड़ी है अगर मैं ये और ये सारी के सारी गाडिया मेरे होने वाली है और ये पूरा का पूरा लॉस सेंटोस भी मेरा होने वाला है मैं आगया मैं आगया जैलेंज करने ओ बच्चे तुम्हारा स्वागत है क्या तुम इस जैलेंज को करना चाहूँगे हाँ मैं इस जैलेंज को करना चाहूँगा अरे हां आंटी आप्टेंशन मतलो मैं आपको आराम से हरा दूगा चलो बच्चे तुमको इस गेम के रूल्स मताता हूँ हम तुमको एक चैलेंज देंगे उस चैलेंज में तुमें मेरी बीवी को हराना पड़ेगा अगर तुमने उसे हरा दिया तो पूरा Lost Centos तुमारा हो जाएगा पर अगर तुम मेरी भीवी को नहीं आ पाए तो हम तुमें Lost Centos से बाहर निकाल देंगे क्या? Lost Centos से बाहर निकाल देंगे? अरे ये तो टीवी में नहीं बोला था बच्चे हर चीज टीवी में नहीं बता सकते बताओ क्या तुम accept करते हो क्या मैं accept करूँगा अरे कैसे अगर मैं ये challenge जीतता हूँ तो loss centers पूर का पुरा मेरा हो जागा पर अगर मैं ये challenge हारता हूँ तो ये मुझे loss centers से बाहर निकाल देंगे अगर मुझे loss centers से बाहर निकाल दे तो मैं रहूँगा आपे क्या करूँ क्या करूँ पर एक सेगेंड यार मुझे नहीं लगता ये बूड़ी आर्टी मुझे हारा सकती है प्रेसिडेंट सर मैं तयार हूँ आपका challenge लेने के लिए तुम अच्छे क्या तुम contract पर sign करोगे अगर तुम हारते हो तो हम तुम्हे loss centers से बाहर निकाल देंगे हाँ मैं sign करने के लिए तयार हूँ और मैं challenge करने के लिए भी तयार हूँ बहुत अच्छे चलो चलते हैं challenge करने जीते तो पूरा loss centers तुमारा हारे तो हम तुम्हे loss centers से बाहर निकाल देंगे तुम्हारा स्वागत है इस कदरनाक से challenge में तुम दोनों के बीच में ओने वाला है ये challenge पूरे loss centers के लिए इस challenge में तुम्हे अपनी बाइक को लेके जाना है और इस पूरे challenge को complete करना है ये challenge बहुत ही जादा हाड है पर अगर तुम इस challenge को जीतते हो तो पूरा का पूरा loss centers तुमारा हो सकता है और याद रखना अगर ये challenge तुम आ रहे हम तुम्हें loss centers से बाहर तेक देंगे तो देखते किस की होती है ट्रोफी सबसे बहले लड़के तुमारी बारी ओ क्यांकल तो कैसर सबसे पहले बारी मेरी आ चुकी है और कैसर मुझे कैसे भी करके ये जीतना पड़ेगा क्योंकि कैसर अगर मैं ये जीत गया तो ये पूरा का पूरा loss centers मेरा होने वाला है और हारने का तो कोई chance नहीं क्योंकि अगर मैं गल्ती से भी हारा तो मुझे ये लोग loss centers से बाहर निकाल देंगे और फिर मैं कहां जाओंगा मुझे नहीं पता इस लिए मैं ये चैनले नहीं आज सकता मुझे कैसे भी करके जीतना पड़ेगा और फडावपट से लेके चलते सारे के सारे पंखो से बच्ते-बच्ते अभी हम यहां पर आजूगे और कहुँचार यह सामने क्या है और इनसब को में उडा दिया है अब ही मस्ता जंप करना पड़ेगा फडावपट से जंप करते अब यह बोतल कैसे गूमरी है यह में नहीं माय पाएगी और यह बच गया यह बोतल मुझे उड़ा सकती नहीं पर कैसर हम यहां पर बच चुके और यह मैं कहा जा रहा हूँ चलो कैसर फड़ा पड़ से चलते हैं यहां पर मैं बहुत ही जादा पास आता रहा हु गिर गया तो कैसर अभी मैं वह स्लीपनी रूट पर गिर चुका हूँ अब बार यह बुड़ी आंटी की देखते हैं यह कहां तक जाने वाली है मुझे नहीं लगता है मुझे से आगे जा सकते हैं जो कि यह बुड़ी आंटी इनको तो मुझे लगता हैं बाइक में चलाना बेटा अभी मैं यह चैलेंज कंप्लीट करके दिखाती हूँ बेटा तो कैसर अभी यह बुड़ी आंटी फॉली स्वीड़ी ने बाइक को भगाते वे जारी है आपको को लगता है क्या यह चैलेंज कंप्लीट कर पाएगी मुझे तो नहीं लगता अगर कैसर मुझे यह च उसके छिए था आए तुमको लगा मैं कमसार ऊंतर नहीं हूँ पैटा यह तेख को और कैसर यह क्या सामने स्लेप्री वाला रोड़ा शुका है ना यह नहीं तो और यह तो सधी वाला रोड पे चले गई कंप्लीट कर देगी नहीं रुखचा रुक्चा रुक्चा में फिरिशिंग लाइन आचुके और काईजर ये क्या ये बूड़ी अंटी ने तो चैलेंज कम्प्लीट कर दिया लड़के तुम ये चैलेंज हार चुके हो इसका मतलब हम तुम्हें लोस सेंटर से बाहर निकलने वाले अरे अंकल ऐसा केसा हो सकता है मैं नहीं हार सकता अरे अंकल प्लीज मुझे लोस सेंटर से बाहर मन दिकालो मैं का जाओंगा बच्चे वो सब मुझे नहीं पता चैलेंज के पहले हमने तुमको बोल दिया था और तुमने कॉंट्रेक भी साइन कर दिया था इसलिए तुम्हें लोस सेंटर से बाहर जाना पड़ेगा आ इंकल प्लीज प्लीज इसा मत करो बच्चे अअम कुछ नहीं कर सकते बाहर निकलन लुष एंटरस से नहीं नहीं जाओंगा जिएे बच्चे एक बार पीछे देखो नहीं प्रेशर शेक्युरिटिच वाई बच्चे तुम्हारा टाइम आ शुका है लोस सेंटरस निज् ए कवालो ने मुझे पता नी कहा भीद तिया ये मैं कहा आचुका हूँ। तो Gais Leonard, अभी आप देख सरोको मैं को ये लॉसेंट़ से बाहर निकाल दिये। इस नदी के उस नादी के तुर मुझे लॉसेंट़ से बाहर निकाल दिये। मैं आचुका उलगेवént पहाड और गाहूं है पता है क्या क्या मेरे सारे कपड़े भी ले क्लck समझ नहीं जो चाहिंगा मुझे Last House से बाहर निकाल दिया मर को करना जाष्ठ मैं इसा रहा है मुझे बिल्कुल समझ नहीं नहीं रहा है Mister President अगर तुम्हें लॉचएंट टॉस में वासाना है तो तुम्हें मुझे 500 jd डूर्स थेने पढ़ेंगे अगर तुम्हें 500 jd दोगी तुम्हें लॉच्टेंड्स में वासने दूंगा तो खाई सर अभी मुझे Mister President को फोना है था उन्होंगे और में उनको 500 jd लाके दूँगा तो वो मुझे लॉसेंट डॉस में फिर से आने देंगी और काईसे मेरे चितने बैंक अकाउंटे वो सारे के सारे फ्रीज कर दिये मेरे पास जितना पैसा सब का सब ले लिया है उन्होंने मुझे शुरू से शुरुआ करनी पड़ेगी अभी मेरे पास एक भ करनीपड़ी क्यों गाओं में आ चुके सहार में तो चुके यहां पर आ चुके यहां पर ने आप अख्याप। अंकल अंकल मुझे एक फारमर बनना है पूरे रिकट पर तुमको यह त्रैक्टर चलाना पड़ेगा अगर तुमने आठी त쟁यर चलाया तो में तुम्हें फार्मर बनाऊंगा और बहुत साला पैसा दोंगा Okay अंकिल आप ररेक्टर बतलो मैं बहुत ही अच्छा ट्रेक्टिर चलाता हूं में इसलो क्षे अक्षे रुक चाओ रुक चाओ एए चलाने वाले बादे झुण चलाने तो कईसर अब यह म united Um करने वाले यह फारमर की job चलाने बाले किखो फड्वा usted को अपर से चलाते हैँ और गाईशर हमे इस ट्रेक्टर इस बौरे खेत को जोद देते और काई इसको बड़ा बड़ा बड़ी असा बनाप हो ऑना इस लगता है मुझे लगता है बहुत सारा पैसा देने वाले अगल आए से बहुत सारे खेत करते बहुत सारे पैसे कमांगे 500 million dollars लेके वाप इसे Los Santos जाने वाला हूं तुकाईजर अभी हमारा है मैं पूर का पूरा काम हो चुका अंकल यह देखो मैंने सारा काम कर दिया हरे बच्ची तुमने पहुत ही अच्छा काम किया यह लो 5 डॉलर क्या पांच डॉलर इतना सारा काम करने के स्री पांच डॉलर बच्ची यह कहते ना किलो सिंटोस का बैंग यहां पे काम करने का इतना ही पैसा मिलता है काम करना है तो करो और ना निकलो यह से अरे ने अंकल मुझे काम करना है मैं काम करूंगा अरे कैजर मैंने इतनी ज़्यादा देर काम किया और मुझे सिर्फ 5 डॉलर मिले ये तो बहुती ज़्यादा मुश्किल होने वाला है मैं इधर से 500 मिलियन ओलर तो नहीं कवा सकता पर मैं इतने पैसे ज़रूर कमा सकता हूँ कि मैं अपने लिए कपड़े और कुछ खतरनाग वैपन्स करीद सकूँ क्योंकि कैजर अगर मैं बहुत सारे वैपन्स करीद दूँगा और फिरम कर पाएंगे बड़ी सी रॉबरी जिसमें में में विलेंगे 500 मिलियन डॉलर्स तो बड़ा हम अब दे सारे के सारे खीद को ठीक कर देते हैं उसके बाद मैने सुख गिरी पर मैं ने रुका मैंने सोच लिया था कि मैं पैसे कमाके रहूँगा मुझे दुन्या की सबसे बड़ी राबरी करनी है उसके लिए मुझे फार्मिंग करनी पड़ेगी इसलिए मैंने पुर्गी पुरी दिन रात एक कर दिये और फिर वो दिन आया तो काईजर अभी है पुर्गी पुरी खेती याँ पर करते जा रहे है एक सिकिंड ये कहता यहाँ पर कुछ आवा जा रही है एक सिकिंड लगता जमीन में कुछ है मुझे देखना पड़ेगा अर इधर तो कुछ दिखाई नी देरे पर यहाँ पर कुछ तो है बतार लुए जैसा मुझे लग रहा है रुख जाब मुझे आपर ड्रिलिंग करनी पड़ेगी तो क्वाइजर मुझे इस जमीन में कुछ ना कुछ तो फील हो रहा है जब ही मेरा ट्रेक्टर यहाँ से जा रहा है तो कुछ लूए जैसा निदर अड़ रहा है यह क्या चीज़े मुझे समझे रहा यह तो उसे गोल्ड जैसी मुझे कुछ लग रहा है मतब गोल्डन कलर की है क्या यह सही में गोल्ड है रुख जो रुख जाब मुझे और ड्रिलिंग करनी पड़ेगी मैं बहुत ही जाथ ठक चुक हूँ पर काईजर मुझे ड्रिलिंग कर गए से निकालना पड़ेगा क्या यह सही में गोल्ड है अगर यह गोल्ड हुआ तो मेरी किसमा तो चमकने वाली है और काईजर अभी हाँ देख सो कि मैंने इसको बाहर निकाल लिये और काईजर यह तो सही में गोल्ड है इस जमीन में मैं जितने दिनों से खेत ही कर रहा हूँ इस जमीन के अंदर तो गोल्ड निकल चुगा है यह तो बहुत दिकातर नाग है रुक चो मुझे और ड्रिलिंग करनी चीए मुझे लगता है और मुझे गोल्ड मिल सकता है तो गाइसर अभी मैं बूरी के पूरे खेत पें जहाँ पर मुझे लडु पर फिल होने वाला है वहाँ पर मैं ड्रिलिंग करने वाला हूँ और काइसर यहाँ मुझे लडु लडु फिल हो रहा है मुझे यह मार्क आद लखना पड़ेगा और भी देखते हैं कहा कहा पर मुझे लोगा जैसा फील हो रहा है वहाँ पर मैं करूँगा डिलिंग फिर देखते हैं मैं क्या क्या मिलने वाला है चलो काईजर पड़ा पर से पूरे खेत में गुवाते हैं और यहां पर मुझे लोगा फील लोगा दिया है चलो गाइसर पूरी पूरे खेट में देखते हैं जहाँ जहाँ पर लोगा मैं वहाँ से गोल्ड निकाले वाला बहुत ही जादा मजाने वाला है तो काईजर अभी रात हो चुकी है मुझे कुछ नहीं दिखा है तो और काईजर मैंने इतने सारा गोल्ड ढूल ले आप देख से तो यह एक यह तो यह तीन चार पाच यह पूरा का पूरा खेट यहां पर गोल्ड से बढ़ चुका है यह देख से तो हर जगे स्रिफ गोल्ड सबसे बड़ी चीज यह सारा गोल्ड मुझे मिल चुका है तो यह तो हमारे लिए बहुत ही जादा लखी निकला हर जगे गोल्ड और यह बड़ा सा डाइमंड पूर का पूरा खेट यार गोल्ड से भरावा है तो काईजर जो ओनर था उसको यह सब पता नहीं है वह यहां स से पहले मैं सारा का सारा गोल्ड लेकर यहां से निकल ले वाला हूं ता कि उस ओनर को कुछ पता नहीं चले हो मिस सारा सारा गोल्ड लेकर यहां से गायब हो जाए चलो काईजर फड़ा पर से ट्रक वालों को फोल लगाते मैं सारा सारा गोल्ड भरके यहां से निकल ले वा उससे पहले कि वो गाओं उससे पहले कि वो खेक का ओनर उठे हम इधर से निकलने वाले है पर काईजर अब भी में लॉस्टाइन टॉस में नहीं जा सकता त्यूंकि मेरे पास 500 झाल यह और यह गोडर होगा कम से कम 50 60 मिलियन डॉल मैक्स टुमेक्स यह 100 मिलियन डॉलर्स कोगा पर अकर अगर हमें लॉस्टेंट आपश जाना है तो में 500 मिलियन डॉलर्स चाहिए तो काईजर मैं यह सारों पैसों को यूज करने वाला हूँ खतरनाक वैपन्स करीदने के लिए और तोड़े से कपड़े भी खरीदने पड़ेंगे क्योंकि काईजर अभी मेरे एक चट्टी में गूम रहा हूं तो वड़ाफ़र से बहुत सारे व वाले इस खतरनाक से वेराऊस में और आप सोच रोगे कि इस वेराऊस में ऐसा क्या खतरनाक वने वाला है कि हमें 500 जास मिल जाएंगे तो कई जर वाईजर वाईजर उस्का पड़ेगा भी झोड़ांज एंदर गुचकों थे और प्र इसको बेच एंदर ऑने वाले उने सा पर दया है कि're any magic sir भाइकर गालो को आड़े you और नब ही इन सब को मार नब पडेगा बैङर अब इन-बपर चुप चुप चुके च लो फड़ा आपाह बर धोते है और इन सब को मारते है ₅चै बिशनय सारी बाईक विख ग्र्डाता है ये सारे लोग लौट सेड्ड्स में बाइक लेगे गूमते हैं, वन मैंने मारते हैं और और वरस रहलों से व्लाग ज मंधानी हैँ तुपर आफ़र से बैक में डालन शुरू करते हैं, यह बहुत ही जाधा महना होने बाला है, अभी आफ देख सो 2 लाग डोलर माप सुझें, 3 लाग डोलर, 4 लाग डोलर, 5 लाग डोलर, कितने ही जाधा चल्दी-चल्दी है, हमारा प्राइस बढ़ता जा रहा है, 8 लाग डोल और यह वन मिलियन डॉलर्स अल्रेडी हमारे पास हो चुके है और अभी तो हमने सिर्फ दो परसे लूटा होगा तो फड़ा उपड़ से यह सारा का सारा बैत लूट लेते क्योंकि कैसे सही में बहुत ही जादा मेंगो होने पाला है और इनको बेचने के अबाद हम लॉसेंट हैं जिस भी लॉटने वालने हैं यह सारा का सारा मेथ लूट दें फिर आप से बात करेंगे चलो चलोचलोचली लूट लोग। तो काईजर हमने सब का सब लूट लिया है बस ये आकरी बचा है चलो बड़ावट से इसको भी डालते है अपने बैग में और काईजर अब यह बहुत सारा पैसा हो चुका है मैं वेट नी कर सकता है इन सब को भीचने का फिर में देखू हूँ कितने सारे पैसे हैं मिलने वाले चलो फड़ावट से इसको भी डाल लेते हैं और गाईजर डन हमारा सारा काम हो चुका हमने सब का सब लूट लिया है और अब बार यहां पर बांब प्लांट करने की चलो फ का लिए ऑन देखते हैं किसी को पाता है नहीं चले ही किसी को पाता है वाँवे चितने खाओ जाय聊 ते सब के सब बास्तो जाएंगे चरो पर अपड़ा और सारे के सारे सावान को पेच दे जे डॉनर्स लोसेंटोस में जाने के लिए और अभी हमार पास 2 बिलियन 2 बिलियन डॉलर्स आ चुकी है मतलब 500 चार बार तो काईजर यह तो सही में बहुत ही जादा खतर ना कोने वाला है चलो फुड़ाओ चलते मैं जाने वाला हूँ वापिस से लॉसेंटोस प्रेजिडेंट सर को हमें सिर्फ 500 मिलियन देने पर अब मैं उनको देने वाला हूँ पूरी की पूरे 500 मिलियन दूंगा बाक से ने स्कूर्ण के घर और आएंको देने वाला है फाइफ फॉंडर्स मिलियन डॉलर्स और ब्रेजिडेंट कश आ ले हमें हैं सिर्गिंड तुम सेंट डॉस में कैसे ऐए मना किया तो सिर्ग अधानहां ने बीना अनक्ल अनकल मेरी बात तो सुनो में पास फीफ फ्सुंड टोल्रस में मुझे की अशाल नंव drive Dios और यह क्या bigger sub क्eles एक सिंदंब और मुझे उचैनेगों करा बद को उर्सी मिल्यां शाल धाकिंक्यित करा मैं करा निते इंते एकबिश बेस्चु कॉ juvenile in action मतलब तो काईजर अभी आप देख सकतो हम वापे से लोसें टोस में आचुके 500 बादिंड मिल्यन कर्चकिए लोसें टोस में वापे वापे साने के लिए और 500 मिल्यन और खर्च की फ्रेजड़न की सारी की सारी सारी गार्डिया लेने के लिए तो कैसे सारी एसरी पेसिडंट की काडिया हमारी हो चुकी है और काईशर अब भी हमारे पास 1 बिलीयन डॉलर्स और बच्य हमत्लब 1000 बिलीयन डॉलर्स और और उन 1000 मिलीयन डॉलर्स से हम खरिदेवाले अपने लिए नचा नया गर चलो फड़ाफर से उपने लिए नहा नहाँ घर करीते हैं बहुत जादा मजा धने वाला है 1,000,000,000,000,000,000,000,000,000 का नहाँ नहाँ घर तो काईजर क्या हम तैया रहो हमारा 1,000,000,000,000 का घर देखने लिए क्योंकि मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ और हम यहां पर आचुके और यहां पर पहले से मुझे बहुत सारे सिक्यूरिटी वाले दिख रहे हैं अभी अपनी रोल्स राइस में आचुके फडाल पर दसको यहां पर रखते हैं और आपका स्वागत है ने वन बिलियन डॉलर वा सोचा कि एक वन बिलियन डॉलर वाले घर में सिर्क एक गराज मिलेगा तो नहीं हमारे पास दो दो गराज है और इसमें देखते हैं क्या मिलने वाला है हमें और स्खुल जा सिम सिम और यहां पर भी खतरनाक खतरनाक सूपर कार्ण्स कड़िए यह तो सहीं में बहुत ही जा बढ़ा है मुझे दो बहुत करा नहीं अलगा सबसेफ़ले हैं गराज से यहां पर आनकी सबसे पहला हम रूम में जाएं क्या और यह क्यां ने कभी किसी गर के अंदर बोलिंग रूम ठेका इवरावर्ण से मुझे कशुकि मैंने तो कभी नहीं और यहां पर मैंने पुरू आपे बाइन आपा जाए नाप अपी पार्णा था किचन यह भी बहुत ही मस्त और यह वे बेच भी बेच्ट मसे कर सकते और यह एक खतरनाक सब बैनो और यह भी टाइनिंग टेबल तब तब यह पूल टेबल भी है यह तो सही में बहुत ही कहतरनाक है बाहर हम चलेंगे पर यहाँ भी देख लिया जाए यहां पर इएक और पुल्टेबल एक ही फ्लोर में दो हुआ लगे वेग्ष गर दूसरे रस्ता यह एक और रूम और इदर कहें प्राइवीट थीटर पहांपे बॉलिंग रूम तो यह वे कुट का प्राइवीट थीटर रहा कितना सादा तो बहुत ही जादा ख़तरनाक है और देखते हैं और गर्वे क्या है इस वाले रूम में जाके देखेंगे और यह बातरूम में जा झाम सब बाट्टा में जो कि बहुत ही खतरनाक लग रहा है यह से बाहर निकलते और मुझे यहां पर भी रूम दिखाई दिर और गाовор और औ जब आप रबस $1 billion है यह बहुत ही खतरना के और देखते हैं इस फ्लोर में क्या-क्या में मिलने वाला है तो काई जब एक और फ्लोरे पर आप दिखते हैं पहले वाले फ्लोर में कितनी सारी चीजे अब तो अब साब बार चाल के देख लेते हैं बार कोस्ता ही हमको सबसे पह आप लगता है मुझे खाई दाची किनी पड़ावट से मुझे कमेंट करके बता दो कुर्म लाकर यह भी बहुत ही जादा बढ़िया आउड़ एरिया है चलो आप बसे अंदर चलते और हम जाने वाले उपर वाले फ्लोर पे देखते उपर वाले फ्लोर में क्या-क्या मिलन है यह आप अपना खुट का कंप्यूटर लगावारी बालकर नी सहीं बहुत ही मस्त है सामने पूल के पूरे लॉस सेंटोस के समंदर का व्यू आता है जो कि बहुत ही खतरनाग है तो आप इसे अंदर चलते हैं साई से कपड़े बुक्स और बहुत साही चीज़ यहां पर बाल करनी तो नहीं है पर यह मस्ता बात्रूम है और यह बेड्रूम भी बहुत ही खतरनाक है तो कहसे मुझे सबसे खतरनाक बेड्रूम टूड़ना पड़ेगा उस बैड्रूम में मैं रहूंगा चलो बड़ा वट यह हमारा खातम हो चुका अब चलते उस वाले फ्लोर के स तो बड़ी से टीवी है और यह बाला बैडरूम मुझे जादा चल लगा और यह बड़ी सी बालकरी यह है मुझे बहुत ही खतरनाक लगा और कुद का टेलिसकोप यह जाज़ देख सकते चांद और तारह अभी दिन होगा तो को चांद तारह नहीं दिखने आपाज तो और स्विविंग पूल को देख सतें बहुत ही खतरनागे जो की तो काईजर बड़ावट से कमेंट करके पाद हमारा घर आपको कैसा लगा मुझे तो बहुत ही जादा खतरनाग लगा यह घर तो बहुत का तर नहीं सामने जोसका व्यू है वह और भी जादा कहतरना की क्यूकि ह पूरो का पूरा समूंदर इधर से दिखता है बहुत ही जादा खतरनागे तो काईजर पूरा का पूरा घर हमने देख लिए अब बार इन गाड़ियों की काईजर यह गाड़ी बहुत ही खतर लग लगी इसको लेके जाने वाले थोड़ी सी ड्राइफ और काईजर कितनी पर फटाब बटसे कमें बता हो उन काम क्या करें तो कैसर आज ही पर सही पर ताइए अगर आपको आशन्व मूचे लाइक कर देना चाही सबस्टर्ब करते ना पता ने सब्तरूं कि फीडिओ फटाब बटसे कमें बता दो और कैसर अब बिलेंगे आप सिर्प्री ब्रम पे